दोबस्तों Android रच्टुडियो इंस्टॉल करने के बाद आपको घ्र्च लिपने पूर एंगर आप ने अप इसे ऐसे एर्रॉर्स फेस करें बटाउंगा तो आप उनको कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं यह आपको इस पुरी वीडियो में सेखने को में लेगा तो बने लेगा हमार सब इस पुरी वीडियो के एंड तक मैं हम आपको ऊच निकरिशामा और आप देख रहे हैं बस प्रिड़े टाएंग तो दोस्तो जैसिकमर आपको बता है कि आप Android Studio तो अपने सिस्टम में या फिर लैपटॉप में इंस्टॉल कर लेंगे लेकिन इसको इंस्टॉल करने के बाद अब अपना कोई प्रोजेक्ट रन करेंगे तो हो सकता है कि आपके सामने एरर आए यह वीडियो जस्ट मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जिनके सामने Android Studio को प्रॉपर तरीके से यूज़ करने में जो एरर आता है उसको कैसे सौल किया सकता है इस वीडियो के बाद हम स्टार्ट करेंगे स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट से Android Studio पर बनाना जिससे आप सीख प करेंगे उसके अब अपना टेस्ट भी कर सकते हैं अगर आपने Android Studio इंस्टॉल कर लिया हो अपने सिस्टम में तो आप उसको ओपन कीजीगा एक न्यू प्रोजेक्ट या फिर से और जब आप उसको रण करेंगे जैसे कि मैं आपको बताया था कि आपके प्ले बटन यानि की रण बटन आपको मिलता है उस पर आप जब क्लिक करते हैं तो आपका प्रोजेक्ट रण होता है और उसके लिए आपका प्रोजेक्ट रण होता है उसके लिए एक एमुलेटर ओपन होता है यानि की आपका एक सिस्टम में एक न्यू फोन ओपन होता है जिसमें आप अपनी application को test कर पाते हैं तो यहाँ पर जो error आपके पास आएगा जिस वज़े से आएगा वो मैं आपको बताऊँगा आप जब उस अपने project को run करेंगे यानि कि emulator को run करेंगे तो आपके पास यहाँ पर इस तरहीर की से दो error आएँगे emulator process finished with exit code 1 emulator error 86 emulation currently requires hardware acceleration तो इस तरीके से आप इस error को कैसे दूर करेंगे यहाँ पर साफ साफ समझ में आ रहा है कि hardware acceleration की need है आपके system को तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे आपको google से एक software download करना होगा आप जिस गूगल पर search करेंगे HAXM यानि कि इसकी फुल फॉर्म होती है hardware accelerated execution manager ठीक है तो आप जैसे ही google पर search करेंगे तो आपके पास top में कुछ websites open हो जाएगी ठीक है यानि कि software.intel.com की आपके पास यहाँ पर website open हो रही है जस्त आप इसको click कर लेंगे और open कर लेंगे open करने के बाद यहाँ पर आपके पास git hub यानि कि आपके पास intel website यहाँ पर open हो रही है आपको यह software कई websites पर मिल सकता है तो आपको इस software को यहाँ से download करना है यहाँ पर आपको downloads का option मिलेगा the latest HAXM release for windows and macOS hosts are available here तो इस here पर आप click करेंगे यहाँ पर click करने के पास आपके पास यहाँ पर new website यानि की new page open हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं इन files को आप direct यहाँ से download कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास लिखा आ रहा है HAXM version 7.4.1 तो इसके जिस नीचे तो आपको यहाँ पर कौन सा download करना है वो आपको देखना है आप जस्ट यहाँ पर आप देखें HAXM windows version 7.4.1 zip यहाँ पर लिखा रहा है आप जस्ट इस पर double click करेंगे आप जस्ट इस पर click करेंगे click करते ही यह आपके system में यहाँ पर download होना चालो हो जाएगा ठीक है इसको आप show in folder करके आपके जहाँ पर भी system में download हो रहा है वहाँ पर जाके आप इसको extract कर लीजेगा extract करने के बाद आप देखें कि इस तरीके साम इसको extract कर लेते हैं सबोज और यहाँ पर हमारे पास extract होने के बाद एक folder यहाँ पर create हो गया है haxm windows के नाम से इसको में open करके आपको यहाँ पर यह file मिलेगी intel haxm android तो मैं आपको उधात हूँ कि इस file को आपको install करना है इस setup को आपको run करना है लेकिन install करने से पहले आपको आपने system में एक setting आपको करनी पड़ेगी जो कि आपको BIOS setting करनी पड़ेगी इसको बोलते हैं intel virtual hardware enabled यहाँ दोस्तों यह आप कैसे enable करेंगे यह सोचने वाली बात है आपका तो इसके लिए आपको अपना system off करना पड़ेगा restart करना पड़ेगा और जिस तरीके से से आप अपने system की BIOS setting में जाते हैं उस किसें आपको बैव सेटिंग में जाने के बाद आपको यहां पर एक सेंज करना हूं आपको JUताहँered हूं आप जब configuration आपके पस ऊपर आगा Intel Virtual Technology तो यह आपका disabled होगा इसको आपको just enable करना है enable करने के बाद आप escape की दबाएंगे और yes बटन पर प्रेस करके यानि कि enter प्रेस करके आप अपनी configuration सेव करके अपने system को वापिस से restart करेंगे तो restart करने के बाद जब आपका system start हो जाएगा उसके बाद आप अपने system में यह hardware accelerated execution manager आप install कर लेंगे install करते ही आप देखेंगे कि आप जो application यूज़ कर रहे हैं उसमें जब आप अपने application में जाएंगे यहां पर आपके पास यहां पर tools आएगा tools में आप जब जाएंगे tools में आपके पास एक interface open होगा जिसमें left hand side में android SDK आपको मिलेगा android SDK में आप जाएंगे और उसके बाद right hand side में आप दिखेंगे तो आपके पास ओपर theme tab आएंगे SDK platform, SDK tools, SDK update site तो इसमें आपको मिलेगा है हाँ पर intel 86 emulator accelerator इस पर आपका check होना चाहिए प्लस आपका install लिखाना चाहिए जिस्ट आपको यही setting करनी है इसके बाद आप बहुत असानी से बहुत easily android studio पर work कर पाएंगे प्लस अपनी application को भी test कर पाएंगे तो जिस्ट आपको यह process follow करना है इस तरीकी के error से बचने के लिए तो दोस्तों यह सब करने के बाद hopefully आपका android studio properly work कर रहा होगा perfectly work कर रहा होगा तो next video में तयार रहेगा एक छोटी सी एप बनाने के लिए मेरे साथ और अपना android studio open करके हमारे साथ बैठेगा और हमारे साथ साथ create कीजिएगा आप को अगर आपको मारा वीडियो पसंद आया हो यह जानकरी अच्छी रगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपकी साथ यह error आपने फेस करा हो तो कमेंट करके बताएगा कि आपने भी यह सेम error फेस किया था और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लिजी क्योंकि आपको मिलेगा बहुत सारा technical stuff हमसे जो आपकी बढ़ाएगा technical knowledge हमेबाद जया है कर दो